तो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मैं स्वागत करता हूं। और वीडियो दोस्तों ग्रुप डी वेटिंग को लेकर है और लगातार खबरें भी चली हुई थी कि अब मतलब ग्रुप डी की ज्वाइनिंग जो वेटिंग लिस्ट है उनकी ज्वाइनिंग बहुत जल्दी हो जाएगी। और कुछ दिन पहले चेयरमैन साहब का भी बयान आया था कि हम बहुत जल्द ज्वाइनिंग करवाएंगे ग्रुप डी वालों की। और एक खबर और आई थी बीच में कि 10% को ज्वाइनिंग मिलेगी, यानी अगर 5000, वैसे तो 4000 के करीब बता रहे हैं कि खाली हुई हैं, अगर हम मतलब 4000 पोस्ट खाली हुई हैं तो मान लो 10% इसका 400, ऐसा कुछ बताया गया था। लेकिन कुछ भी अभी तक क्लियर नहीं हुआ है इस मामले को लेकर, खासकर ग्रुप डी वेटिंग को लेकर। ना तो सरकार की अभी कोई रणनीति लग रही है ज्वाइनिंग करवाने की, ना ही HSSC की। HSSC चलती है सरकार के इशारों से और आपको पता है ये सरकार में काम कैसे होते हैं। <clears throat> तो अब देखने वाली बात ये होगी कि जो ये प्रोसेस है कितने दिन में पूरा होता है। पहले तो जो ये हरियाणा पुलिस की ज्वाइनिंग अभी चली हुई है आप सभी को पता होगा, उसके बाद ही कुछ ना कुछ नंबर आ सकता है कि ग्रुप डी की वेटिंग लग जाए। और 10% की यहाँ पर चेयरमैन साहब ने बोल दिया था कि हम 10% की जो है क्या ज्वाइनिंग करवाएंगे, मतलब जितने भी पद खाली हैं उनकी 10%। तो ये कुछ समझ में आने वाली बात नहीं है, मतलब समझ में नहीं है ये बात क्या चाहते हैं मगर, या तो फिर वो जो बच गई है पोस्ट उसको मतलब या तो सभी को ही, या कुछ जो 10% छोड़ के बच गई है उसको अगले सीट के तहत भरने की सोच रहे हैं, ऐसा कुछ हो, या अभी नियत ही नहीं है कि अभी ग्रुप डी जो वेटिंग है उसकी ज्वाइनिंग ना ही कराएं। तो अभी कुछ समझ में नहीं आ रहा है। वैसे तो चेयरमैन साहब ने बोल दिया था कि हम बहुत जल्द ही इनकी ज्वाइनिंग कराएंगे, लेकिन दोबारा उनका कोई बयान या कुछ खबर अभी तक नहीं आई है ग्रुप डी वेटिंग को लेकर। और मुझे जो लग रहा है पर्सनली वो ये लग रहा है कि पहले जो ये प्रोसेस है, जितनी भी ज्वाइनिंग करवानी है, अभी जो रिजल्ट आए थे उनके ज्वाइनिंग के बाद ही शायद आपका प्रोसेस स्टार्ट हो। और इसमें बहुत सारी बातें ऐड ये हो जाती है, क्योंकि आप सभी को पता ये भी होना चाहिए कि बहुत जल्द ही अब सीईटी भी होने वाला है और 25 दिसंबर से लेकर शायद 15 जनवरी के बीच में सीईटी लेंगे, ये बताया गया है। तो यहाँ पर मामला थोड़ा फंस जाता है कि इसमें अगले सीईटी में ऐड करें भर्तियाँ या कुछ क्या करना है, ये सरकार के हाथों में है अभी। लेकिन बहुत जल्द सरकार को कुछ ना कुछ करना होगा या HSSC को करना होगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम इसमें लगा दिया है और लगभग एक महीने के करीब होने वाला है अभी, मतलब जो ज्वाइनिंग प्रोसेस चली है उसमें तो थोड़ा इस, इसको गति देने के बाद ही कुछ ना कुछ ग्रुप डी वेटिंग वालों का मुझे लगता है मामला सुलझ सकता है। अन्यथा अभी तक कोई सोच विचार इस पर मुझे नहीं लगता कोई हो रहा है, क्योंकि एग्जैक्ट तो हमारे जो चेयरमैन साहब उनको भी नहीं पता कि कब ज्वाइनिंग देनी है, क्योंकि उन्होंने ये तो बोल दिया था कि अपने साफ शब्दों में कि हम मतलब ग्रुप डी की ज्वाइनिंग बहुत जल्द कराएंगे, लेकिन एक खबर ये भी आ चुकी है कि 10% को ज्वाइनिंग कराएंगे, तो कुछ मामला समझ में नहीं है।
HSSC भी करें क्या, कैसे करें, आ, क्योंकि सी, जो सी टी भी आने वाला है, मैंने आपको ये भी बता दिया है। तो देखने वाली बात यह है कि कब कुछ खबरें आएगी, क्या पता कल भी कुछ खबर आ जाए ग्रुप डी वेटिंग को लेकर, शायद चांसेस हैं। अगर आएगी तो आपके लिए ज़रूर लेकर आऊँगा, लेकिन पूरे पूरे चांसेस है कि एक दो दिन के अंदर अंदर कुछ ना कुछ खबर निकल के सामने आ सकती है ग्रुप डी वेटिंग को लेकर। धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।